हेलो एवरीवन, आज का विषय है कि लड़कियाँ पैसा देखकर ही लड़के से प्यार करती हैं। आप देखना आजकल बहुत डिस्कशन में होता है कि हाँ लड़की पैसा देखेगी और तभी वो बोलेगी हाँ you can be my boyfriend, you can be my husband. तो ये ऐसा क्यों है? क्या ये सच है? अगर ये सच है तो ये कितना सच है? क्या अगर ये झूठ है तो ये कितना झूठ है? तो मैं आपको कुछ हजार साल पीछे ले जाना चाहूँगा इसके लिए। इसको बोलते हैं हम क्रमिक विकास, मतलब इवोल्यूशन। हम अभी कुछ हजारों साल पहले ही शहर में रहने के लिए आए हैं, लेकिन पहले तो हम आदिवासी थे। हम जंगलों में, हम इसमें रहते थे, केव्स में, गुफा में रहते थे। उस वक्त उस वक्त एक आदमी का सामर्थ्य उसके शिकार करने की कैपेसिटी से देखा जाता था कि अगर एक आदमी शिकार कर सकता है, उसके पास उसकी अच्छी बड़ी सी गुफा रहने के लिए है, और अगर उसके परिवार पे कोई संकट आए, कोई जानवर उसके गुफा के आसपास आए, तो क्या वो उस वक्त उस जानवर से उसके परिवार की रक्षा कर सकता है? ये सारे गुण किसी लड़की को किसी आदमी पे मोहित होने के लिए बहुत आवश्यक थे। वैसे ही आज भी हमारे ये सबकॉन्शियस में अगर किसी लड़की के मन में है, वो देख रही है कि हाँ कि क्या ये पैसा कमा रहा है, इसका रियल मतलब ये है कि वो लड़की सोच रही है कि अगर मैं इसके साथ शादी करूँगी और हमारे कल बच्चे पैदा होंगे तो क्या ये बच्चों को सुरक्षा, खाना दे सकता है? क्या वो मेरी रक्षा कर सकता है? जानवर तो आजकल नहीं आते, लेकिन क्या इंसान कम है दूसरे? सच है कि नहीं? मैं हमेशा, हम जानवरों से कम हैं? नहीं। हमें अगर एक आदमी को कैपेसिटी बढ़ानी है, relationship में अच्छा डेवलप करना है, तो आपको इस बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। लड़कियाँ सच में पैसा नहीं देखती, वो देखती हैं कि क्या ये मुझे मेरी रक्षा, हमारे बच्चों की रक्षा कर सकता है, बच्चों को खाना ला के दे सकता है, मुझे रहने के लिए घर जगह दे सकता है, ये देखती हैं। और ये बहुत ही हजारों सालों से चला आ रहा है। वैसे ही एक आदमी के लिए भी ये बात है कि आदमी सोचता है ये अगर मैं इससे शादी करूंगा तो क्या हमारे अच्छे बच्चे होंगे, हेल्दी बच्चे होंगे, क्या ये मेरे बच्चों का ख्याल रखेगी। ये भी हजारों सालों से हम आ, इंसानों में चला आ रहा है। तो ये कड़वा सच है, लेकिन हर एक संबंध में हमें स्पेशली कहूँगा हस्बैंड वाइफ और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड relationship में प्लीज़ आप जब कंट्रीब्यूशन देने की कैपेसिटी में आ जाएँगी, तभी आप relationship में पड़िए। पहले अपनी कैपेसिटी बढ़ाइए, पहले अपनी हेल्थ को टेक केयर कीजिए, पहले अपने फाइनेंसेस को टेक केयर कीजिए और उसके बाद जब आप हर रोज जैसे एक पेड़ को बड़ा करने के लिए, पौधे से पेड़ बनने के लिए और उसे ज़िंदगी भर हेल्दी रहने के लिए पानी की आवश्यकता है, वैसे ही एक relationship में दोनों को हमेशा physical, emotional and financial contribution देने की आवश्यकता है और ये हर रोज होना चाहिए। ये हर रोज दीजिए, अपनी कैपेसिटी बढ़ाइए और अपने जीवन को सुखी बनाइए। Thank you. अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और।